आज हम बनाएंगे कच्चे आलू का बहुती टेस्टी एकदम नया नास्ता तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर करें सब्सक्राइब करें मैं हूँ वर्षा और मेरी वर्षा इस किचिन में आपका स्वागत है तो आए वीडियो शुरू करते हैं तो इसके लिए मैंने द बचा हुआ अलू है उसमें से भी एकदम मोटी से स्लाइस हमने काट लिये और इस तरह से फिल से लंबा सपीस काट कर सोटे-चोटे टुकडों में काट लिया है इसी तरह से बागी के सारे अलू को काट कर मैंने पानी में डाली अच्छे से धो लिया है अब इस आलू को नि दालेंगे चावल का आठा जिससे नास्ता क्रिस्पी बने का अब आदा चमज लाल मिर्स पोडर थोड़ी सी हल्दी डालेंगे एक चोथा ही चमज आदा चमज धनिया पोड़र थोड़ी सी अजवाइन आदा चमज नमक चार चमज बारी कटा हरा धनिया डालेते हैं और कर देते हैं और दूसरा हो जाए तो नास्ता हमारा अच्छा नहीं बनेगा और इस तरह से मसलते हुए इसको मैंने मिक्स करके इस तरह से बैटर बनाके तयार कर लिया तो एक दम इसी तरह का होना चाहिए इधर मैंने पैन में दो बड़े चमज तेल गरम कर लिया है तो कर देते हैं और दूसरा नास्ता विम अब्टी भर के म और जैसे ही हमें लगेगा नास्ता हमारा एक साइट से सिख गया है जहावे की मदद से इसको बड़े साफधानी से पलटेंगे क्योंकि हमने बैटर इसमें बहुत कम मिलाया है और बहुत ही कुरकुरा नास्ता बनके तयार होगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरू बताएं तो इस तरह से अलटते पलटते हुए नास्ते को क्रिस्पी करा रहा होने तक मैंने इसको सेख लिया है तो बहुत ही अच्छा नास्ता बनके तैयार हुआ है अब एक चिम्टी के मरद से पैन पर थोड़े देर इसको रोक स계ज करेंऄ अच्छा नास्ता बनके घड़ोगे ऊच्छा रहणा झालटते ही अच्छादी करेंगते हैं